क्या आप मार्केट जैसे कोकोनट बिस्किट्स घर पर बनाना चाहते हैं चली सीथते हैं हेलो एवरीवन तेस्ट इन इसमाइल में आपका स्वागत है हमें जिन चीजों की जरूरत होगी वह है आटा चीनी बटर चोटी लाइची का पाउडर ग्रेट कोकोनट और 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 सबसे पहले ड्रेट कप चीनी को हम पिगला लेते हैं तो आधे कप पानी के साथ हमने इसे गै अगर आप चाहें तो मक्कन की जगह देशीगी डालडा या रिफाइन भी ले सकते हैं लेकिन मक्कन से इसका टेस्ट बहुत ही जादा बढ़ जाता है तो चीनी पिगल चुकी है अब गैस को बन कर देते हैं चीनी में छोटे-छोटे दाने भी बाकी है जो बिस्क्टिट मे बनने के बाद बहुत अच्छे लगते हैं चलिए कोको नट को ग्रेट कर लेते हैं इसके लिए छोटे होल्स वाला कोई भी ग्रेटर ले सकते हैं चार कप आटे के लिए आप एक कप कोकोनट ग्रेट करें आप चाहे तो गरी कप बुरादा भी ले सकते हैं लेकिन ग्रेटेट कोकोनट क्रंची लगता है आए डो तयार करते हैं सबसे पहले पिसी इलाइची एड़ करते हैं अब इसमें लगभग 40 ग्राम बटर एड़ करते हैं हमने अमूल बटर के 20 ग्राम वाले दो पाकेटिये हैं आप कोई भी बटर ले सकते हैं बस वो सॉल्टेड होना चाहिए सॉल्टेड बटर से जो इसमें फ्लेवर आता है वो रिफाइन और देसी गी से नहीं आएगा तो इन सब को हातों से अच्छी तरह मिक्स कर लीजे अब इसमें कोकोनट को भी आइट कर देते हैं हमने जो चीनी पिग लाई थिया वो ठंडी हो चुकी है आई अब उसको भी आड़ कर देते हैं शुगर सिरफ को थोड़ा थोड़ा एड़ करके इसे गुनते रहें डो रेड़ी हो चुका है आईए अब इसके बिस्किट्स काटते हैं इसे बहुत पतला ना बेले ना ही मोटा अब इसे किसी कुकी कटर से या छोटे गिलास से काट ले ध्या है दोछिए को झाओड़ा हैं तरिए्झर नाहीं रहा हैं युटर उष्यूज एचिट्ट लाओब पाल प्याँ एटाँ राफ़ाईबाबाबगते ऐचित रहा लाज़ाँ हुटर स्वाएं इसी तरह हमने सारे बिस्किट्स को काट लिया है चलिए अब इसे फ्राई करते हैं और इसके लिए हम कड़ाई में रिफाइन डालते हैं तेल हलका गरम हुआ है आई अब इसको फ्राई करते हैं ध्यान रखिए तेल बहुत जादा गरम नहीं होना चाहिए वरना ये अंदर से कच्चा रह जाएगा इसे हलके हाथों से धीरी धीरे चलाते रहें कर अजिए बज़ास तेले टना ये ओट्स हार जबतों स्यूपाँ अगर आप इसे लगातार धीमी आज़ पर पकाएंगे तो ये हमारी ही तरह बिल्कुल पर्फेक्ट बनेंगे इसे लगातार घुमाते रहिए और पलटते रहिए अगरे काएंगे तरह बने बने लिल्कुल पर आप ऍपना है तो यह पक चुके हैं, आईए अब इनको बाहर निकाल लेते हैं देखिये हैना शानदार इसकी सर्फिस भी क्रेक्ड है, जैसे मार्केट वाले बिस्किट्स की होती है तो आईए बचे हुए को भी फ्राइ कर लेते हैं हमने जो इसमें बटर एड़ किया है उसकी वज़े से इसका टेस्ट और टेक्स्चर बहुत ही अच्छा आता है तो लीजिए बहुत ही खस्ता और कुरकुरे कोकुनट बिस्किट्स रेड़ी हैं उम्मीद है बच्चों बड़ों और सभी को बहुत पसंद आएंगे अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और अपने दोस्तों को भी शेयर कीजिए नाहे हैं प्रूर कर आपको ये बड़ों तों को लीजिए बड़ों पसंद पसंद हैं हैं कि अज़ों पसंद पसंद आपको झाल